हेलो दोस्तों जैस्वाल क्लासेज में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत सौगत है दोस्तों इंतजार की घड़ियां हो गई समापत अब आपको पता चली गया होगा कि ACF रेंजर के एक्जाम की डेट अब शाशन दे डिक्लेर कर दी है जो कि 5 दिसंबर 2021 है तो अब दोस्तों बिल्कुल तयार हो जाएए अपनी तयारी के लिए और मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था जहां तक आपने गर मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो उसमें ये चीज़ मैंने बताई थी कि 15 नॉबर के बाद से कभी भी डेट आने की संभावना है और जो कि मेरी इस कथनते शाशन ने सत्यता दहियर की और 15 नॉबर के बाद मतलब 5 दिसंबर को हमारे जो प्रशाशन ने डेट निकाल दी अब आपको करना क्या है दोस्तों बहुत सारे फोन हमारे पास आते हैं हमारे और्गनेशन में आते हैं हमारे कोचिंग में आते हैं कैंडिट पूछते हैं कि सर अब इस समय काम क्या करें कि समय बहुत कम बच्छा हुआ है तो मैं दोस्तों बताना चाहूंगा इस वीडियो के माध्यम से कि जो इस्ट्रेंट हमारे साथ पहले चुड़के तैयारी कर चुके हैं उनका सिर्फ और सिर्फ एक मात्र मकसद होना चाहिए कि वो अब अपना रिविजन स्टार्ट कर दे लिए उनके पास सारा मैटर है और उन मैटर को लेके वो सीदे सीदे अब अपना रिविजन स्टार्ट कर सकते हैं और बिल्कुल करिए और बिल्कुल जुड़ जाए हमारे साथ और अपने घर में भी तयारी में आप बिल्कुल आप कोई भी धिलाई मत बरतिये और बहुत तेजी के साथ और बहुत जल्दी जल्दी अपने सारी चीजों को आपको capture करना पड़ेगा और उन चीजों को तयार करना पड़ेगा यह तो बात हो गई हमारे old students की जो मैंने आपको बता है दूसरे जो नए students हैं जो शायद अभी तक तयारी नहीं कर रहे होंगे तो वो भी अब तयार हो जाएं तयारी करने के लिए क्योंकि समय कम है और इस कम समय में आपको अपनी जो sitting capacity है या अपनी तयारी की जो pattern है वो हमारे साथ जुड़के आप बहुत बहुत बहुतर तरीके से उसको तयार कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में में बताया था कि हमारी offline classes चल रही हैं और जो नए student है वो offline classes जोईन कर सकते हैं जो कि बिलास्कुर में हमारी यहां पर जैसावाल classes के माध्यम से वो चलाई जा रही है दूसरी बात आती है test series आपको मालूम है कि कम समय में एक तरीका बहतर होता है वो होती है test series test series के माध्यम से हम अपनी जो knowledge है उसको test कर सकते हैं उसको परिच्छारी कौसर्थी पे देख सकते हैं कि हम कितनी आसानी और अच्छे से बहतर हम वहाँ पे अपनी productivity इंक्रीज करके हम result produce कर सकते हैं तो test series हमारी वैसे तो शुरू है online और offline दोनों ही test series शुरू है यहां पे जो जैसाल classes जो यहां पिलासपूर में हमारा center है में वहाँ पे चल रही है test series और इसके अलावा goal institute जो की शंकर नगर राइपूर में है वहाँ भी offline और online test series चल रही है तो आप इस बाद का ध्यान रखिए और उसके मार्ध्यम से आप अपनी तयारी को और increase कर सकते हैं और अपनी knowledge को बढ़ा के आप result obtained कर सकते हैं test series में जो अभी जुड़े के जो लोग तो जिनके पहले जो topic हो चुके हैं उनको paper क्या है उनको उपलप्त करा दिया जाएगा वो paper ले सकते हैं और उसकी तयारी के लिए आप उसको इस्तवाल कर सकते हैं अब रही बार की test series का जो schedule है उसमें कुछ परिवर्थन किये गए है आज तारिक है 5 September 5 अक्टूबर और 5 अक्टूबर से लेके 5 November तक इन एक महिनों में हमने जो paper 1 और paper 2 मतलब जो paper 1 होता है GS वाला paper और paper 2 जो होता है हम लेंगे 50 question paper 1 कराएगा 50 question paper 2 कराएगा जिसकी topic की information आपको Sunday को जो test होता है हमारा Sunday Sunday जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो बी बताया था उसमें आपको में जाएगी पर 5 November के बाद से 5 November के बाद से exam तक का हम उसी pattern पर test लेंगे जो pattern exam follow करता है paper second तो इस तरह से हम टेस्ट जो है वो पाँच नॉंबर से exam तक का हम 500 question paper first और 500 question paper second हम लेंगे इतने question पर test लेंगे एक बात और दोस्तों जो बतानी है मेरे को आपने देखा होगा कि पहले जो ECF के exam होते तो उसमें एक नया subject जुड़ा वो आया forestry का कई पेडिकेट ये पूसते हैं कि forestry के exam की त्यारी कैसे करें forestry के लिए हम लोग क्या करें तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारे institute के द्वारा दो वो जैस्वार सार के मार्क करशन में निकाली गई है जैसा कि आप बोट पे देख रहे हैं एक forestry की ये बुक जो मेरे पास है एस ये प्रेंजर की और दूसरी ये जो पर्यावरनन परेस्टी की की है ये दोनों बुक आप हमारे सेंटर से या हमारे से यहाँ से विलास्कूर से या जो अकसर आपको हमारे राटूप्सेंटर बताया आपको गोड़ इस्टिटूट वहां पे जो है वहां से आप ले सकते हैं इसके अलावा अरोला बुक डिकों से भी आप क्या कर सकते हैं, यह बुक आप ले सकते हैं, आपको मैं बता दू कि इस बुक में चाहे एक्जाम का कोई भी पैटर्ण होता हो, यह बुक आपको बहुत जादा help करेगी, जैसा कि इस बुक को आप देखेंगे भी तो आपको समझना आ जाएग इसके अरावा आपको forestry में कहीं भी और कुछ topic को पंड़ी की जर्वत नहीं पड़ेगी, और यह topic आपके आसानी से तयार हो जाएगे, रही बाग और कुछ information अगर आपको यहां से चाहिए, हमारे इस्ट्यूट के बारे में और भी कोई चीज़ों की जानकारी आपको चाह दोस्तों एक बाद बहुत अच्छे से लियान रखिएगा कि समय कम होने से एक सबसे जो important चीज़ आपके लिए रह जाती है वो कि आप तयारी को बहुत इत्मिनार मतलब इत्मिनार को मैं नहीं बोल सकता इसमें पर बहुत ही आप organized way में specified होके क्या करें इसको तयारी करें क् एक बहुत golden opportunity है आपके लिए और ये बहुत दिन से waited था exam होना है होना है और उसकी date शाचन ने declare कर दी और हम पहले भी आपको बोल रहे थे पहले भी अपने कई वीडियो के माद्यर जी आपको बताई थी कि जब भी exam की date आएगी तो समय कम रहेगा इसी कारण पहले से तयार कर रहे थे वो बिल्कुल अब तयार हो जाएए और अपनी information को और शाथ कीजे और test series में ये चीज़े ज्यादा माइने रखती है कि test series में आप अपनी जो तयारी है उसको check कर सकते हैं और एक बात और यहां पर मैं बता दूं आपको कि test series में जो questions लिए जा रहे हैं हमने जो questions select कि हैं हमारी जो expert team के द्वारा select के जाते हैं question वो definitely ऐसे नहीं रहते हैं कि किसी book से उठा के दे लिया है कुछ ऐसा कर दिया वो जो questions रहते हैं उनकी quality अच्छी रहती है जो की exam में जिस pattern में है जिस level किया जिस difficulty के questions आने वाले हैं उसी difficulty के questions जो हैं उस level के questions हम क्या करते हैं इ आप अपनी तयारी में इसका फायदा उठा सकते हैं और हमारे साथ test series में भी जुड़ सकते हैं और online और offline दोनों mode में हमारी classes चल रही हैं new batch 4 October मतलब कल से offline वाले शुरू हो गए हैं तो जिनको join करना है वो हमारे इस mobile number पे call करके और information gather कर सकते हैं और test series जो है वो already चल रही है उससे भी आप जुड़ सकते हैं जैसा कि मैंने आपको schedule pattern बताया और उसको आप ध्यार में रखते हुए उन सारी चीज़ों को आप कर सकते हैं तो मैं उमीद करूँगा कि आप जु हैं इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ चुके होंगे और आप पिल्कुल तयार आई शुरू कीजे और नेरी शुक कामना है और जैसवाल क्लासेस की तरफ से आपको पहले से शुक कामना है ताकि आप अविश में इस एक्जाम में सफ़ता कात करके अपने अविश को सुख में बनाया है थैंक्यू थन्यवाद